हेलो दोस्तों, welcome back to apps ki Duniya YouTube channel. दोस्तों आज मैं बताऊंगा, अगर आपका फ़ोन बार-बार हीट हो जाता है, मतलब आप कुछ टाइम फ़ोन को यूज़ करते हो तो फ़ोन गर्म हो जाता है, अगर आपका फ़ोन स्लो चलता है, मतलब जो भी ऐप इंस्टा ओपन करना चाहते हो थोड़ा देर से ऐप ओपन होता है, मतलब फ़ोन रुक रुक के चलता है और कभी-कभी फ़ोन हैंग भी होता है, अगर यही प्रॉब्लम आपके साथ हो रहा है तो आप इसको कैसे सही करोगे, आज मैं आपको इस वीडियो में लाइव टू लाइव दिखाऊंगा। अगर आपका फ़ोन दो साल, तीन चार, चार साल, पाँच साल पुराना क्यों ना हो, फिर भी एक कुछ सेटिंग है, इन सेटिंग को करके आपका फ़ोन को बिल्कुल नया जैसा बना सकते हो। तो और वो कैसे होगा, इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल Apps ki Duniya में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई आसिफ। तो बिना नमस्कार के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आपको सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो सिंपली कमेंट बॉक्स आएगा, यहाँ पे ऐड ए कमेंट बॉक्स में आपको यहाँ पे एक कमेंट कर देना है, फ़ोन हैंग, फिर लिख देना है आपको सॉल्यूशन, phone hang solution, ये एक कम-, आपको कमेंट कर देना है, कमेंट हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको करना क्या होगा, सिंपली अभी मैं कुछ ऐसे सेटिंग बता रहा हूँ जो आप ध्यान से देखो, बिल्कुल स्किप मत करो। तो सबसे पहला जो सेटिंग है आपका फ़ोन हैंग करने के लिए, सबसे पहला जो रीज़न है वो है आपका फ़ोन का प्ले स्टोर। क्योंकि दोस्तों प्ले स्टोर पे ऐसा कुछ सेटिंग आपको करना है, फिर आपके फ़ोन कभी भी स्लो नहीं होगा, हैंग नहीं होगा, कभी हीट नहीं होगा। तो आपको सबसे पहला जो सेटिंग है प्ले स्टोर ओपन करना है। दोस्तों प्ले स्टोर ओपन करने के बाद जो आपका प्ले स्टोर का ये प्रोफाइल है, प्रोफाइल पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद मैनेज योर गूगल अकाउंट, इसमें आपको क्लिक, सॉरी इसमें नहीं, आपको इसमें क्लिक कर देना मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस। दोस्तों ये मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस में क्लिक कर देना होगा। कर देने के साथ साथ सिंपली ओवरव्यू मैनेज रहेगा, तो आपको मैनेज पे क्लिक कर देना होगा। और मैनेज पे क्लिक कर देने के साथ साथ यहाँ पे इंस्टॉल का जो ऑप्शन देख रहे हो, इंस्टॉल पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो नॉट इंस्टॉल्ड, इसी नॉट इंस्टॉल पे क्लिक करना होगा। कर देने के बाद जैसे कि अभी मेरे फ़ोन में जितने भी, मैं इस फ़ोन को पिछले दो साल से यूज़ कर रहा हूँ और पिछले दो साल में जितना भी ऐप मैंने इंस्टॉल किया था वो ऐप मैंने डिलीट कर दिया, लेकिन फिर भी यहाँ पे प्ले स्टोर पर यहाँ पे अवेलेबल हो रहा है, जिसकी वजह से मेमोरी जो है मेरा फुल हो रहा है, जिसकी वजह से फ़ोन हैंग करता है, फ़ोन स्लो होता है। और फिर आपको करना क्या होगा, आप घबराओ मत, बस इस तरफ से इसको सारा का सारा सिलेक्ट करो, ये टेंशन मत लो। ये जो है आप पिछले तीन चार साल से फ़ोन को जितना यूज़ कर रहे थे, फ़ोन में जितना भी ऐप आपने डाउनलोड इंस्टॉल किए थे, सारा का सारा आपको यहाँ पे रिमूव कर देना है। इस तरफ से देखो रिमूव पे क्लिक कर देना है तो सारा रिमूव होता रहेगा। तो अभी मैं पूरा रिमूव करूंगा तो आपका टाइम वेस्ट होगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बस आपको मैं प्रोसेस बता रहा हूँ। ये हो गया पहला सेटिंग, पहला प्रोसेस। फिर दूसरा प्रोसेस भी आपको यहीं पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद सिंपली आपको मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस में क्लिक करना होगा।
कर देने के बाद यहाँ पे अपडेट अवेलेबल देख सकते हो, जो कि यहाँ पे अगर आपका यहाँ पे अपडेट अवेलेबल आ रहा है जैसे 10 ऐप्स 90, मेरा जो अपडेट अवेलेबल है 97 ऐप्स अपडेट अवेलेबल हो रहा है। मतलब कि मैं जब भी मैं वाईफाई या डाटा यूज़ करता हूँ तब देखना अपने आप ये अपडेट होते रहते हैं। जैसे मैं इसको अपडेट देता हूँ, अपडेट जैसे दे दिया, ऊपर से इस तरफ से अपडेट होते रहते हैं, जिसकी वजह से मेरा फ़ोन का नेटवर्क काम नहीं करता है और जल्दी एमबी भी ख़त्म हो जाता है। तो आपको करना क्या होगा, एक दोस्त से वाईफाई या किसी के पास जिसके पास वाईफाई है, आपके पास अगर नेट ज़्यादा है तो अपडेट ऑल पे क्लिक करके ये सारा का सारा अपडेट कर लेना है, जिसकी वजह से अगर आप, आप ऐप को अपडेट नहीं करोगे तो जिस उसकी वजह से आपका फ़ोन भी हैंग करने लगता है। तो क्योंकि ऐप में नया वर्जन आते हैं तो पुराना ऐप पुराना होते जाते हैं, आप अपडेट नहीं देते हो तो उसकी वजह से भी होता है। ये हो गया दो सेटिंग। अभी जो तीसरा सेटिंग है दोस्तों वो भी बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों आप कभी-कभी देखना, आप जैसे फ़ोन को कुछ नहीं करते हो, फ़ोन का बस डाटा ऑन होता है तो ऊपर से ऐसे ऐप अपडेट होते रहते हैं। तो यहाँ पे एक सेटिंग ऑफ करना है जिसकी वजह से आपका फ़ोन हैंग होता है। तो ये सेटिंग इसमें क्लिक करना होगा, आपका प्रोफाइल पे क्लिक कर देने के बाद सिंपली सेटिंग पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे सेटिंग पे क्लिक कर दोगे दोस्तों, सेटिंग पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जनरल फिर नेटवर्क प्रेफरेंस, तो आपको इसी नेटवर्क प्रेफरेंस पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ऑटो अपडेट ऐप्स, तो यहाँ पे ये जो ऑटो अपडेट ऐप्स है इसमें क्लिक करके do not auto update apps इसमें सिलेक्ट करना होगा। ये do not auto update apps पे करोगे तब जाके आपका चाहे जो किसी के पास से वाईफाई लिया या नेट यूज़ किया फिर भी ऐप अपडेट नहीं होगा। आप जब चाहोगे तभी ऐप अपडेट होगा और आपका फ़ोन हैंग या स्लो होने से बच जाएगा। ये तीन सेटिंग आपको बस प्ले स्टोर पर करना है। और फिर चौथा सेटिंग आपके फ़ोन की सेटिंग पे करना है। ये सेटिंग आपको पहले इनेबल कर देना होगा। और ये चौथा सेटिंग क्या है, आपको पहले आपके फ़ोन के सेटिंग में जाना है। दोस्तों जैसे ही आप आपके फ़ोन के सेटिंग पे आओगे तो आपको करना क्या होगा, अबाउट फ़ोन का सेटिंग मिलेगा, आपको अबाउट फ़ोन में जाना होगा। आपके फ़ोन में अबाउट फ़ोन में जाने के बाद देखना यहाँ पे M I U I version का एक सेटिंग मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे ये मेरा एम आई फ़ोन है, तो आपका अगर ओप्पो फ़ोन है तो ओप्पो वर्जन आएगा, या आपका दूसरे कंपनी का फ़ोन है तो ये वर्जन आएगा, ठीक है। तो इसमें आपको पूरा गिनती करके सात बार दबाना है। जैसे मैं गिनती करके सात बार दबा तो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, ये देखो। फिर सात बार दबाओगे तो दिखाएगा you are now a developer, तो आपके फ़ोन में एक डेवलपर का सेटिंग ऑन हो जाएगा। फिर आपको बैक आके फिर आपके फ़ोन में जो सेटिंग है, सेटिंग पे आके एडिशनल सेटिंग ढूंढना है। एडिशनल सेटिंग पे जाना है, जाने के बाद नीचे आना है, फिर देखना एक सेटिंग ऑन हो जाएगा जिसका नाम है डेवलपर ऑप्शन। तो ये सेटिंग को यहाँ पे ऑन करना है। कर देने के बाद सिंपली नीचे आ जाना है, थोड़ा नीचे आना है, और नीचे आ जाने के बाद दोस्तों ऊपर से ऊपर आना है थोड़ा, ठीक है, और ऊपर आते रहना है थोड़ा थोड़ा यहाँ पे। फिर यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा जिसका नाम है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो आपको यहाँ पे बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड लिमिट रहेगा, तो आपको करना क्या होगा, नो बैकग्राउंड प्रोसेस, जिसकी वजह से आपका इंटरनेट बोलो, बैटरी बोलो, फिर कभी-कभी आपका मोबाइल हैंग बोलो, तो आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक कर देना होगा। ये एक सेटिंग यहाँ पे इनेबल कर देना होगा।
और ये कर देने के बाद फिर से ऊपर आना है और थोड़ा ऊपर आना है, फिर ऊपर और थोड़ा आने के साथ साथ और एक सेटिंग यहाँ पे ऑन करना है, एनिमेशन ड्यूरेशन स्केल, जो कि देख सकते हो। फिर विंडो एनिमेशन स्केल, तो आपको ये विंडो एनिमेशन स्केल पे क्लिक करके यहाँ पे ये ऑफ रहेगा, नहीं तो एनिमेशन स्केल पॉइंट फाइव पे रहेगा। तो आप जो है वन एक्स पे देना है, वन एक्स पे देने के बाद फ़ोन स्पीड हो जाएगा, तो आपको वन एक्स पे रखना है, ठीक है। फिर ये तीनों के तीनों वन एक्स पे रखना है। अगर आपका ये पॉइंट फाइव पे है या ऑफ है तो आपको वन एक्स पे रखो, ठीक है। ये बस दो सेटिंग यहाँ पे डेवलपर सेटिंग पे करो। ये हो गया अभी पांचवा सेटिंग। अभी जो आखिरी सेटिंग है वो है आपके फ़ोन में करना होगा, जिसकी वजह से आपका फ़ोन हमेशा हैंग होते रहते हैं। तो इसके लिए जो वीडियो देख रहे हो देखना, वीडियो के टाइटल में क्लिक करते ही डिस्क्रिप्शन में एक ऐप का लिंक दे दिया, इस ऐप का लिंक को क्लिक करके इस ऐप को आपके आपके फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना होगा। दोस्तों ये जो ऐप है, ऐप को इंस्टॉल करने के बाद इस तरफ से अलाउ कर देना है, एवास्ट क्लीनअप का आएगा, फिर गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना होगा और स्टार्टेड पे क्लिक कर देने के साथ साथ थैंक यू फॉर इंस्टॉलिंग, फिर कंटिन्यू विथ एड्स, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू विथ एड्स पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के साथ साथ सिंपली यहाँ पे इस तरफ से आपके सामने आपके जो स्पेस है यहाँ पे आ जाएगा फ़ोन की, फिर स्टार्ट here पे क्लिक कर देना होगा। और स्टार्ट here पे जैसे क्लिक कर दोगे तो स्कैन फॉर जंक फाइल्स, यही सबसे ज़रूरी है। आपके फ़ोन में जो जंक फाइल्स है उसकी वजह से भी आपका फ़ोन कभी-कभी हैंग करता है। तो ये जो स्कैन फॉर जंक फाइल्स, इसमें आपको क्लिक करना होगा। फिर फाइंडिंग जंक, अगर आपके फ़ोन में जंक फाइल्स होगा तो आपके फ़ोन में ये ऑटोमेटिकली फास्ट स्कैन फिनिश्ड, अगर जंक फाइल्स होगा तो ऑटोमेटिकली स्कैन होगा, फिर हटा देगा। फिर यहाँ पे सी रिजल्ट पे क्लिक कर देना होगा और फिर सी, सी रिजल्ट पे जैसे क्लिक करोगे तो देख सकते हो विजिबल कैचेस, जो कि ये ऐसे टेम्पररी ऐप है, ये देखो कोई भी काम का नहीं है। इसको आप जैसे जैसे जिस जिसको यहाँ पे रेडियो से, रेसिड, यहाँ पे देख सकते हो रेसिड्यूअल फाइल्स, जो कि इसमें क्लिक करो तो जेंडर, ये three point two five G B ये काम का नहीं है, ऐसे ही ये लगा हुआ है। फिर इंस्टॉल ऐप्स, तो आपको यहाँ पे सिंपली करना क्या होगा, फिनिश क्लीन अप इसमें क्लिक कर देना होगा, फिर प्रोसेस पे क्लिक कर देना होगा, फिर प्रोसेस पे क्लिक कर देना, clear temporary app files clear कर देना होगा। और फिर जैसे क्लियर कर दो तो आपके पास यहाँ पे क्लीनिंग जंक होगा। ये बहुत ही ज़रूरी है, ये आपको करना ही करना है, तब जाके आपका फ़ोन का जो भी मेमोरी है, फ़ोन का मेमोरी, फ़ोन का स्टोरेज, सब कुछ आप यहाँ पे क्लीन हो जाएगा। फिर पूरी तरह से क्लीन होगा। क्लीन होने के बाद कंटिन्यू एज अ फ्री कर देना होगा, ठीक है। तो इतना कर लो। फिर यहाँ पे ये कर देने के बाद आपका फ़ोन जब कुछ हैंग करने लगे तो इस ऐप में आके क्विक क्लीन पे क्लिक करो, फ़ोन हैंग होना बंद हो जाएगा। तो ये कुछ सेटिंग करो, हंड्रेड परसेंट है, आज के बाद आपका फ़ोन कभी हैंग नहीं होगा।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, कुछ सेटिंग बताया, इन सेटिंग से आप आपके फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम है, हैंग, स्लो, हीट, जो भी प्रॉब्लम है, आपका फ़ोन बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल नया हो जाएगा। तो अगर इस वीडियो से कुछ भी सीखने वाला और वीडियो हेल्पफुल लगा आपको तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ऑल वाला बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।